तो इस प्रॉब्लम में अपनको बोल रहा है, solve for complex number, तो यहाँ पर अपनको equation दे रिखे, 57 times x raised to power 6, minus 180 times x raised to power 5, plus 234 times x raised to power 4, minus 159 times x cube, plus 60 times x square, minus 12x plus 1 is equal to 0, अपनको इसको solve करना है, और यह 6 degree की equation है, तो यहाँ पर 6 roots हाएंगे, तो सारी चीज़े अपनको find out करनी है, तो देखते है इसको कैसे कर सकता है, तो सबसे परले हाँ पर तुम्हें different कीज़े दिखती होगी, इसको पन इस तरी कैसे लिखता है, जैसे 57 times x raised to power 6 है, इसको तुम इस तरी कैसे लिख सकते हो, वही simplify करने के लिए कर रहे है, सारी चीज़े, 64 times x raised to power 6, minus 8 times x raised to power 6, plus x raised to power 6, तो इस तरी कैसे लिख दिया है इसको, वैसे जो next time तुम्हें दिख रही है, वो है 180 times x raised to power 5 बाद लिख सकता हूं, बाद में यूज करेंगे अपन इन सबका, next time है यहापर 234 times x raised to power 4, तो इसको तुम लिख सकते हो, 240 times x raised to power 4, minus 6 times x raised to power 4, next में तुम्हारे पास हैंपर, minus 159 times x cube, तो इसको तुम लिख सकते हो, x cube minus 160 times x cube, next में तुम्हारे पास हैंपर, 60 axis, 60 axis पर इसको ऐसा है रहने दो, minus 12x and plus 1, तो यह सारी टेमा पने पास, तो इसको मै लिग देता हूं तो फस्क्तम की जगत यह आ जाएगा 60 गवाइंश चरिफ पर एक्ट इंट अन्स-खरेश ट्रेश ट्रेश ट्रीच प्लस भीड़ थर ट्रेश ट्रेश टैमस एक्स्ट पाइट अन्स-टार जाएगा तो फट्ट आंइट तो फॉर्टे तामस ट्रेश एंड माइनस का 12 x plus 1 is equal to 0 अभी हाँ पर तुम यह वाली टम लो उसके बाद यह वाली टम क्योंकि यहाँ पर तुम अपन बाइनोमिल एक्सपेंशन का पार्ट है तो वह वह देखेंगे अपन फिर यह वाली टम लेंगे अपन उसके बाद माइनस में 60 टैम्स एकाम और उसमें ऊस्क्ति एस स्वार मैनने संट वं मुसरी टम को देखें सो 64 गैसे एस बाएज एस यह इस बार फाइजको ट्रमनाज को थो मिल्षट्राइंस तो यहां पर इस तरीक से वैसे इसको 65 एंड यहां पर तू एकस रस भाइप इस तरीक से लिख दिया यह 64 हो जायागा और यहां फिर डिदूपार 4 तुम्हें एक कैल्क्विघ कर सकतो यह जो कोफिशेंट यहां पर तुम्हें दिख रहे हैं यहां पर से 64 की वाल्यू तो कितनी आएगी कि 6 multiply by 5 divided by 2 तो यह तुम्हार पास 15 आएगा और 15 को तुम अगर 16 से multiply करोगे तो 240 आएगा तुम्हां पर यह दिख रहे हैं तुम्हां ने इस तरीक इस लिखा है माइनस यह 63 टाइमस 2 x का क्यूब बन जाएगा प्लस यह 62 टाइमस 2 x का स्कॉयर बन जाएगा और बाकी वैसे आगे की एटम आएगी तो अगर तुम देखोगे तो यह 1 माइनस 2 x बेस्ट पावर 6 इसका अगर तुम इसको एक्सपेंड करोगे तो सेम जो चीज है यह आएगी तो यहां तक तो मैंने लिख दिया इसके बाद यह 12 x को तुम क्या कर सकते हो माइनस 61 टाइमस 2 x हो जाएगा एंड यह जो बन है वो क्या हो जाएगा 60 0 हो जाएगा तो पूरा बाइमस 2 x बेस्ट अब बाकी बच्ची वह चीज है अब बाकी जो टम बच लिए हैं यहां पर एक यह x raised to power 6 बच रहा है तो x raised to power 6 वाले 一onden लाइक दम बचे हैं प्लस अगर अपन देखें तो एक X3 बच रहा है तो एक X3 बच अपने पास nand यहाँ पर देखेंगे तो 1-6X रिस्टु पावर 4 बच रहा है यह बच गया nand 1--8x रिस्टु पावर 6 है and 12x रिस्टु पावर 5 है तो यह वाली टम बची तो यहाँ पर अब इसको इस तरी कैसे लिख सकते हैं यह x raised to power 6 को ऐसे रहन देते हैं यहाँ से x cube को मैं ले सकते हैं तो यह 1-6x plus 12x square minus 8x cube इस तरी कैसे आ जागा तो इसको भी मैं लिख देता हूं x raised to power 6 plus x cube 1-6x plus 12x square minus 8x cube is equal to 0 तो अब यह 1-2x raised to power 6 plus x raised to power 6 plus x cube और इसको भी तुम क्या लिख सकते हो 1-2x का cube लिख सकते हो तो अगर तुम इसका cube करोगे तो से इन यह चीज आ जाएगी is equal to 0 अब यहाँ पर तुम क्या कर सकते हो पूरी equation में अगर x raised to power 6 से divide कर दे तो यह इस तरीके से आ जाएगा प्लस 1 प्लस यहाँ पर x cube cancel हो जाएगा और यह इस तरीके से बन जाएगा अगर तुम देखोगे original equation तो x is equal to 0 उसको satisfy भी नहीं करेगा तो उसका root भी नहीं होगा तो x आपन norm 0 आएगा तो open divide कर सकते पोस में कोई problem नहीं है और अब इसको simplify तरीके से लिकेते हो 1 by x minus 2 raised to power 6 plus 1 plus 1 by x minus 2 का cube is equal to 3 तो यह 1 by x minus 2 तो में दिख रहा है तो अब क्या कर सकता है तो यह जो 1 by x minus 2 है इसको तुम कुछ y माल लो तो यह y की power 6 plus 1 plus y cube is equal to 0 अब यह तुम्हारे पास बन जाएगा अब यहां पर भी तुम क्या कर सकते हो y cube को अगर मैं further t माल लो तो यह तुम्हारे पास क्या बन जाएगा t square plus t plus 1 is equal to 0 और इसके तुम्हें पताएगे complex cube root of unity में तुमने पढ़ा होगा omega and omega square so minus 1 plus minus root of 3 iota divided by 2 पर यह दो root आ जाएगे तुम्हारे पास दो value आ गई इसको मैं किस तरी किसे लिख सकता हूँ एक को t1 बोल देता हूं तो cos of 2 pi by 3 plus iota sin 2 pi by 3 तो एक तो अपने पास यह आ जाएगा और यह t2 को मैं यह बोल देता हूं cos of 4 pi by 3 plus iota sin 4 pi by 3 अब T अपना गया था y cube so y cube is equal to cos of 2 pi by 3 plus iota sin 2 pi by 3 यहांसे अगर तुम y निकालोगे तो तुम्हारे पताए demoviares theorem का यूज करके तुम्हारे निकाल सकता हूं तो इस तरीके साथ आ जाएगा cos of 2 pi by 3 plus 2 kpi divided by 3 plus iota क्योंकि तीन रूट हैंगे इस से तो यह इस तरीके से आ जाएंगे demoviares theorem का यूज करके तो iota sin 2 pi by 3 plus 2 kpi divided by 3 और यहां पर तुम्हें पता है के बिलॉंग करेगा 0 1 & 2 k की different value put करोगे तो उसके according तुम्हारे पस different values आ जाएगी और वैसी तुम्हारे पास आया था पॉस of 4 pi by 3 plus iota sin 4 pi by 3 तुम्हां पर भी तुम्हां लिख सकतो इसी तरीके से तुम्हां से जो य की value आएगी वह इस तरीके से आएगी अगर तुम देखोगे तो और वह ही यहां पर के बिलॉंग करेगा जीरो 1 & 2 को और शुरू में अपने यहां पर भी सब्स्टिट्यूट किया था 1 by x-2 is equal to y तुम्हारे पास y की value आगई और इहां से अगर तुम x देखोगे तो 1 divided by y plus 2 आजाएगा तो जो डिफ्रेंट वाइक वेल्यू आई है तुम्हारे पास